हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आप ही के चैनल Traders Zone में। आज हम बात करेंगे yes bank के बारे में। डिश टीवी की तरफ से एक बहुत बड़ी खुशखबरी निकल कर आई है। उन्होंने yes bank के शेयर्स बायबैक करने का प्रस्ताव रखा है और उस रीजन से डिश टीवी के शेयर में एक बड़ा उछाल देखने को मिला है। वो लगभग पाँच परसेंट भाग चुका था और ये एक पॉजिटिव न्यूज़ है yes bank के शेयर होल्डर्स के लिए। किस लिए मैं कह रहा हूँ वो भी हम आगे वीडियो में बात करेंगे। लगातार yes bank के शेयर होल्डर्स को निराशा ही हाथ लग रही है क्योंकि एक साल के ऊपर हो चुका है, लेकिन ये पंद्रह रुपए के ऊपर नहीं गया है। अब yes bank के शेयर होल्डर्स को क्या करना चाहिए? क्या उन्हें लॉस बुक कर कर एग्जिट कर लेना चाहिए या उन्हें होल्ड कर कर वेट करना चाहिए? और हम इस वीडियो के माध्यम से देखेंगे आने वाले समय में yes bank कहां तक जा सकता है। अगर आपने yes bank में निवेश किया है या निवेश करने के लिए सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव हो सकता है। एंड तक बने रहिए। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। हर रोज़ की तरह एक रिमाइंडर दे देता हूं, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए और इसके बाजू की बेल की घंटी भी दबा दीजिए ताकि आपको इसी तरह की अपडेटेड न्यूज़ सबसे पहले मिले। चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं इसके परफॉर्मेंस के साथ। इसने क्लोजिंग दी है ट्वेल्व रुपीज़ एटी पैसे पर। अगर हम परसेंटेज में देखें तो zero point seven nine percent की तेजी दिखाया है yes bank ने। आज दिन भर एक रेंज में ही चल रहा था yes bank. आपने देखा ही है मार्केट भी एक रेंज में ही चल रही थी, उसी प्रकार से yes bank ने परफॉर्म किया है। ये ओपन हुआ था ट्वेल्व रुपीज़ एटी पैसे पर, ये हाई लगाया ट्वेल्व रुपीज़ एटी फाइव पैसे और लो लगाया ट्वेल्व रुपीज़ सेवेंटी फाइव पैसे। अगर हम पॉजिटिव साइड देखें तो ये दिन के हाई के पास ही क्लोजिंग दिया है। चलिए नेक्स्ट हम एनएसई पर देख लेते हैं इसका परफॉर्मेंस कैसा था। मार्केट क्लोज होने के बाद भी five lakh sixty eight thousand के बाइंग ऑर्डर्स लगे हुए हैं। अगर हम क्वांटिटी ट्रेडेड देखें तो six crore thirty six lakhs के क्वांटिटी ट्रेड हुई है और फोर करोड़ फोर्टी फोर लैक्स की डिलीवरी उठाई गई है। परसेंटेज में देखें तो लगभग सेवेंटी परसेंट की डिलीवरी उठाई गई है। एक बहुत ही बड़ी मात्रा में डिलीवरी उठाई गई है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं सेवेंटी परसेंट। चलिए अब हम बीएसई पर भी देख लेते हैं। यहाँ क्वांटिटी ट्रेडेड है two crore fifteen lakhs nine thousand की क्वांटिटी ट्रेड हुई है और one crore forty nine lakhs fifty nine thousand की डिलीवरी उठाई गई है। परसेंटेज में देखें तो यहाँ पर भी सेवेंटी परसेंट की डिलीवरी उठाई गई है। आपने एक चीज़ नोटिस की होगी फ्रेंड्स, बीएसई और एनएसई दोनों पर भी सेवेंटी परसेंट की डिलीवरी उठाई गई है और एक बहुत ही अच्छी मात्रा में ट्रेडिंग हुई है। चलिए हम वॉल्यूम एनालिसिस भी कर लेते हैं। यहाँ वन मंथ का एवरेज है ट्वेल्व करोड़, वन वीक का एवरेज इलेवन करोड़ और कल इसमें टेन करोड़ का वॉल्यूम था और आज नाइन करोड़ का वॉल्यूम। दोबारा से बता दूं फ्रेंड्स, अगर आपका विजन लॉन्ग टर्म का है तभी इसमें निवेश कीजिए, क्योंकि कई महीनों से इसमें कुछ मूवमेंट देखने को नहीं मिल रहा है और yes bank में जिसने निवेश किया है उन्हें तो सिर्फ निराशा ही हाथ लग रही है। अगर आपने भी निवेश किया है और अभी भी होल्ड करके बैठे हुए हैं तो वीडियो को लाइक करके बताइएगा कि आपने इसमें होल्ड करके रखा है। चलिए अब हम न्यूज़ देख लेते हैं क्या निकल कर आई है yes bank के रिलेटेड। डिश टीवी की तरफ से दो इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल कर आए हैं। यहाँ आप देख सकते हैं Yes Bank must decide if it is Dish TV investor और ए लेंडर। एस्सेल ग्रुप के चेयरमैन सुभाष चंद्रा ने yes bank की क्लैरिटी मांगी है। उन्होंने पूछा है yes bank एक इन्वेस्टर की तरह डिश टीवी में रहेगा या लेंडर की तरह। दोनों में काफ़ी अंतर है। इन्वेस्टर की तरह अगर वो आगे आती हैं तो उन्होंने कहा है ये डे टू डे एक्टिविटी में पार्टिसिपेट कर सकते हैं।
और अगर लेंडर की तरह आ रहे हैं, यानी कि जो लोन दिया था डिश टीवी को, उस तरह से आ रहे हैं तो उनका जो बकाया है वो सेटल करने के लिए बोल रहे हैं फ्रेंड्स। तो ये एक बहुत बड़ी न्यूज़ निकल कर आई है एस्सेल ग्रुप के चेयरमैन सुभाष चंद्रा जी की तरफ से। अब देखना होगा डिश टीवी कैसे रिएक्ट करता है इस स्टेटमेंट को। काफ़ी महीनों से back and fourth Dish TV और yes bank के बीच झगड़ा चल रहा है और कभी डिश टीवी yes bank पर केस फाइल करता है और yes bank कभी डिश टीवी पर फाइल कर रहा है। इस तरह से कोई हल निकल कर नहीं आ रहा है और स्टार्ट से ही yes bank dish TV के मैनेजमेंट को चेंज करने की बात कह रहा है और डिश टीवी का मैनेजमेंट नहीं चाह रहा है कि इसमें कोई चेंजेस हो। दोनों के स्टेटमेंट में काफ़ी कॉन्ट्रडिक्टरी ओपिनियंस हैं, जिसकी वजह से कोई प्रॉपर सेटलमेंट नहीं हो पा रहा है डिश टीवी में। आपकी जानकारी के लिए बता दूं दोस्तों, ये न्यूज़ के निकल के आने के बाद डिश टीवी में आज लगभग पाँच परसेंट का अपसाइड मूव देखने को मिला है, क्योंकि एस्सेल ग्रुप के चेयरमैन ने एक पॉजिटिव स्टेटमेंट दिया है। वो देखते हुए शेयर होल्डर्स को एक उम्मीद जागी है कि उसमें कुछ ना कुछ सोल्यूशन निकलेगा। चलिए अब हम नेक्स्ट न्यूज़ देख लेते हैं क्या निकल कर आई है। यहाँ देख सकते हैं आप, we are open to buy back Dish TV shares from Yes Bank, Subhash Chandra. Subhash Chandra ji ने कहा है कि वो डिश टीवी के शेयर्स बाय बैक करने के लिए रेडी है। अगर ऐसा होता है तो कोर्ट के बाहर ही सेटलमेंट हो सकता है। अब ये बड़े स्टेटमेंट के बाद yes bank कैसे रिएक्ट करेगा वो देखना होगा। अगर डिश टीवी और yes bank में म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग में कोई सेटलमेंट हो जाता है तो दोनों के लिए विन विन सिचुएशन रहेगा और yes bank के लिए तो ये एक बहुत बड़ा अमाउंट एक्यूमुलेट होता हुआ दिख सकता है। अगर हम इस इंपॉर्टेंट न्यूज़ को कंटिन्यू करें तो यहाँ देख सकते हैं आप, Essel group chief says the dispute is hurting Dish TV's growth prospects. ये जो दोनों के बीच की लड़ाई है वो दोनों डिश टीवी के ग्रोथ प्रॉस्पेक्ट को रोक रहे हैं करके बताया है एस्सेल ग्रुप के चेयरमैन सुभाष चंद्र जी ने। और उन्होंने बताया है कि मल्टीपल ऑप्शंस एक्सप्लोर कर कर इस डिस्प्यूट को एंड करने के लिए वो रेडी है और उन्होंने एक प्रस्ताव रखा है बायबैक करने के लिए। और उन्होंने बताया है जो yes bank, एयरटेल और टाटा प्ले जैसे कंपनीज को अप्रोच कर रहा है अपने शेयर्स बेचने के लिए, उन्हें बेचने के बजाय डिश टीवी के शेयर्स डिश टीवी को वापस बेच दे, ऐसा प्रस्ताव रखा है। दोबारा से बता दूं, अगर ऐसा होता है तो डिश टीवी और yes bank दोनों के लिए विन विन सिचुएशन रहेगा। चलिए अब हम शेयर होल्डर पैटर्न देख लेते हैं। अगर आप इस शेयर होल्डर पैटर्न को देखें तो yes bank का सबसे बड़ा शेयर है जो कि 25.6 परसेंट है और डीआईआईएस की होल्डिंग है 1.59 percent, retail and H N I's की होल्डिंग है 21.85 परसेंट और बॉडीज कॉर्पोरेट की होल्डिंग है 20.99 परसेंट, अदर्स की होल्डिंग है 13.05 परसेंट, एफ पी आईज की होल्डिंग है 10.99 परसेंट और प्रमोटर की होल्डिंग है 5.93 परसेंट। ओवरऑल परसेंटेज देखा जाए तो सबसे बड़ा परसेंटेज होल्ड करता है yes bank. आगे हमें देखना होगा yes bank के सीईओ प्रशांत कुमार जी क्या स्टेप लेते हैं इसके अगेंस्ट। और सूत्रों के अनुसार ये न्यूज़ निकल कर आई है कि एयरटेल और टाटा प्ले के बीच भी डिश टीवी के शेयर बेचने की बात हो रही है। ये तो आने वाला समय ही बताएगा किस तरह के डिसीजंस लिए जाएंगे दोनों मैनेजमेंट के द्वारा। और दोबारा से बता दूं, अगर ऐसा होता है तो दोनों के लिए विन विन सिचुएशन रहेगा।
इससे yes bank का भी शेयर प्राइस बढ़ेगा और डिश टीवी के शेयर प्राइस भी बढ़ेगा। चलिए अब हम चार्ट पर डिस्कस कर लेते हैं कैंडल स्टिक पैटर्न क्या बता रहा है और टेक्निकल इंडिकेटर्स क्या इंडिकेट कर रहे हैं। जैसे कि हमने अपने पिछले वीडियोस में डिस्कस किया था, ये बारह रुपये और चौदह रुपये के बीच में ही जगलिंग कर रहा है तो उसी प्रकार से आज का परफॉर्मेंस भी देखने को मिला है। अगर आप ये लास्ट कैंडल देखें तो एक छोटा सा ग्रीन कैंडल बना है कई दिनों की गिरावट के बाद। और अगर हम एमएसीडी देखें तो एमएसीडी क्रॉसओवर करने के लिए रेडी हो चुका है और आरएसआई इस समय पॉजिटिव इंडिकेट कर रहा है। अगर आप इस आरएसआई के सिग्नल को देखेंगे तो ये ऊपर की तरफ़ जाने के लिए इंडिकेट कर रहा है और विलियम परसेंटेज ओवरसोल्ड की जोन से हटकर ऊपर जाने की तैयारी कर रहा है। ओवरऑल अगर हम इंडिकेटर्स देखें तो पॉजिटिव इंडिकेट कर रहे हैं। और आपकी जानकारी के लिए बता दूँ फ्रेंड्स, जब ये थर्टीन रुपीज़ सिक्सटी पैसे के ऊपर चला जाएगा तब में इसमें पॉजिटिविटी आ सकती है, क्योंकि ये वीवैप का जो आप इंडिकेटर देख रहे हैं यहाँ सुपर ट्रेंड, ये थर्टीन रुपीज़ सिक्सटी पैसे के ऊपर इंडिकेट कर रहा है। अगर थर्टीन रुपीज़ सिक्सटी पैसे के ऊपर चला जाता है तो इसमें पॉजिटिविटी आ जाएगी, तब तक ये रेंज बाउंड होकर ही चलेगा। और जो नेगेटिव कमेंट करते हैं मेरे वीडियो पर, उनकी जानकारी के लिए बता दूँ, मैं लगातार अपने सब्सक्राइबर्स को सजेस्ट करता हुआ आ रहा हूँ, अगर आपने इसमें निवेश किया है तो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करके चलना होगा। और आज भी मैं वही कहूँगा, जब तक इसमें कोई पॉजिटिव न्यूज़ नहीं आती तब तक ये एक रेंज बाउंड होकर ही चलेगा। अगर आप पॉजिटिव साइड देखें तो ये एक penny stock है और बड़े-बड़े दिग्गज बैंकों ने इसमें अपना पोजीशन बनाकर रखा है और ये कंपनी डूबने वाली नहीं है। अगर डूबना होता तो जब इसमें बड़ा घोटाला हुआ था तब में ही डूब जाती। इन सभी पॉइंट्स को कंसिडर करते हुए आप इसमें पोजीशन बनाकर रह सकते हैं। अभी भी ये एक रेंज में ही चल रहा है तो हमें इस मूवमेंट का फायदा उठाना चाहिए। यहाँ पर आप फ्रेश बाइंग कर सकते हैं और आपका टारगेट रह सकता है फोर्टीन रुपीज़। और जिन लोगों ने लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करके रखा है, मैं उन्हें सजेस्ट करूंगा होल्ड करके चलिए। ये सिर्फ एक पॉजिटिव न्यूज़ के लिए वेट कर रहा है। अगर इसमें कोई पॉजिटिव न्यूज़ निकल कर आ जाती है तो ये तूफान की तरह उड़ सकता है फ्रेंड्स। चलिए इसी के साथ मैं अपना वीडियो वाइंड अप करता हूँ। दोस्तों ये तो मेरे व्यूज़ थे। कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस लेकर इन्वेस्ट कीजिए। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो इसे लाइक कर कर इनकरेज करिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए ताकि आपको इसी तरह की latest news सबसे पहले मिले।